Aaswad Ghar Ki rasoi se मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं triranga Puri. ये पूरी आप independence day या Republic day के दिन बनाकर एंजॉय कर सकते हैं, या ऐसे भी आपका कभी कुछ अलग खाने का मन हो या बच्चों को कुछ खाना पसंद ना आ रहा हो तब आप ये बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने ली है गाजर और पालक। गाजर में लाल मिर्च डाली है और पालक में हरी मिर्च, और इसका पेस्ट बना लिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची आप ना डालें। फिर हमने यहाँ पर सादा आटा गूँथ लिया है प्लेन, उसमें मैंने एक चम्मच सूजी ऐड की है और ये मैंने उतने ही क्वांटिटी में आटा लिया है जिसमें हम गाजर के पेस्ट से आटे को गूँथ लेंगे अच्छी तरह। इसमें भी मैंने एक चम्मच सूजी ऐड की है, सूजी माने रवा। और अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा पानी हमें ऐड नहीं करना है। सेम क्वांटिटी में हम फिर से आटा लेंगे और उसमें हम अपनी पालक की प्यूरी को गूँथ लेंगे। ये triranga Puri हम नेचुरल कलर से बना रहे हैं, कोई भी आर्टिफिशियल कलर ऐड नहीं कर रहे हैं। ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती है, हेल्दी भी होती है और दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा और ट्राई कीजिएगा। तो देखिए हमारा आटा लग चुका है तीनों तीन कलर का। और हमें यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, अपने आटे को आधा करके थोड़ा सा ऑयल लगा के हमें इसकी मोटी सी रोटी बेल लेनी है। थोड़ी मोटी साइज़ में होनी चाहिए, पतली नहीं। देखिए इसको अच्छे से हम तेल से कोट कर लेंगे और बेलन से बेल कर मोटी सी रोटी बना लेंगे। ये देखिए आप ज़्यादा भी आटा ले सकते हैं, ज़्यादा मोटी रोटी बना सकते हैं। मैं अभी आपको थोड़ा बनाकर दिखा दे रही हूँ। सेम हमें तीनों आटों की लोइयों के साथ सेम वैसे ही रोटी बनानी है उसी साइज़ की। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए ये प्लेन आटा है हमारा और ये जो हमने गाजर के पेस्ट से आटा गुथा था वो है। इसके भी हम सेम साइज़ की रोटी बना लेंगे। एकदम नेचुरल कलर से है, खाने में भी उतना ही टेस्टी होता है और दिखने में भी बहुत कलरफुल लगते हैं। तो देखिए अब हमें क्या करना है, अपनी रोटियों में अच्छे से तेल लगा लेना है। तेल लगा के हमें तीनों रोटियों को एक साथ रखना है, एक के ऊपर एक। देखिए और थोड़ा हाथों से प्रेस कर लेना है ताकि ये चिपक जाए। और इसे हम बेल के थोड़ा सा और पतला कर लेंगे।
देखिए मैं जैसे कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। ये देखिए अच्छे से इसे बेल लेना है। बेल लेने से क्या होगा, ये अच्छे से चिपक भी जाएंगी और थोड़ी सी बड़ी भी हो जाएंगी। ये काफ़ी अभी मोटी है तो ये थोड़ी सी पतली भी हो जाएंगी। हमें इवन साइज़ में कर लेना है, कहीं से मोटी कहीं से पतली ना रहे हमारी रोटी। देखिए अच्छी तरह से इसे हम बेल लेंगे और बेल कर अब हमें इसे फोल्ड करना है। देखिए मैं थोड़ा सा और पतला कर ले रही हूँ। देखिए अच्छी तरह से बेल चुका है और देखिए अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके ऐसे रोल बना लेना है हमें और अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है रोल को भी, ताकि ये खुले ना हमारा रोल। हाथों से भी मैंने थोड़ा सा लंबा करके प्रेस कर दिया है। और इसे हम एक नाइफ़ लेंगे, उस पर भी हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और कट कर लेंगे। जैसे हम आटे की रोटियां बनाने के लिए या पूरियाँ बनाने के लिए लोइयाँ कट करते हैं, उसी साइज़ की कट कर लेंगे। ये देखिए तो साइड में रख देती हूँ। ये देखिए हमारी लोई तैयार हो चुकी है। देखिए कलर्स दिख रहे हैं ना आपको, ऑरेंज, वाइट और ग्रीन। अब हमें इसकी पूरियाँ बेल लेनी है। जैसे हम अपनी नॉर्मल पूरियाँ बेलते हैं उसी तरह थोड़ा सा आटा लेंगे और इसे बेल लेंगे। बिल्कुल आसानी से हो जाता है, कुछ भी आपको परेशानी नहीं होगी ये करते वक्त। ये देखिए अगर आपको कलर थोड़ा लाइट लग रहा हो तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में प्योरी ऐड कीजिए अपने आटे में, तो आपको डार्क शेड मिल जाएगी। या आप चाहे तो फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। मैं विदाउट फूड कलर ऐड किए हुए प्रेफर करती हूँ। ये देखिए सारी आपको कलर्स की लेयर्स दिख रही होंगी। इसी तरह हमने और भी पूरियाँ बेल लेंगे हमारी। ये पूरी आप कैसे भी खा सकते हैं, कोई रस्से वाली सब्ज़ी, अचार, दही के साथ। देखिए हम थोड़ा थोड़ा सा पानी लगा लेंगे आटे पे और इस पर कलौंजी लगा देंगे, ब्लैक सीड्स। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगा सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। ये मैं बस पूरियाँ हमारी अच्छी दिखे इसलिए लगा रही हूँ। और फिर इसे हाथ से प्रेस कर लेंगे ताकि ये सीड्स गिरे ना। और मैंने साइड में ही तेल गरम करने के लिए रख दिया था, एकदम अच्छे से तेल गरम हो चुका था तो उसमें हमने अपनी पूरियों को ऐड कर दिया। जिस तरह हम नॉर्मल अपनी पूरियों के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह का हमें आटा लगाना है। बस फ़र्क इतना होगा कि हमें प्योरे से आटा लगाना है, पालक के और गाजर की प्योरे से। बस आप चाहे तो नमक भी ऐड कर सकते हैं, मैं नमक नहीं ऐड करती हूँ अपनी पूरियों में। अगर आप अपनी पूरियों में नमक ऐड करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। देखिए हम बिल्कुल आराम से पूरियाँ हमारी फूल जा रही हैं।
थोड़ा सा बस हल्का सा हम प्रेस कर देंगे तो एकदम अच्छे से फूल जा रही है हमारी पूरियाँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप ऐसी वीडियोस और भी देखना चाह रहे हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको कोई अदर रेसिपी चाहिए हो, देखनी हो तो आप मुझे ज़रूर बताएं, मैं आप लोगों के लिए ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। देखिए हमारी पूरियाँ एकदम फूली फूली हो रही है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सुंदर दिखती है। देखिए हमारी पूरियाँ गर्मा गर्म तैयार है। एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।